प्यारे बच्चों, टेंथ मैथ्स वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज हम स्टार्ट करेंगे Exercise 3.3। कल हम Substitution Method का एक क्वेश्चन देख लिए थे, तो ये 3.3 को पू-, आ, हम आ, पूरा का पूरा Substitution Method से सॉल्व करेंगे। तो चलो आइए देखते हैं Exercise 3.3 का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि solve the following pair of linear equation by the Substitution Method. तो फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन ये गिवन है, ये x plus y is equal to 14 और x minus y is equal to 4। ये first question x plus y is equal to 14, x minus y is equal to 4। तो इक्वेशन फर्स्ट और equation second, equation first equation second. अब क्या करते हैं हम पहला इक्वेशन से, एक इक्वेशन से क्या करते हैं वैल्यू को, ठीक है, y जैसे y का वैल्यू हम आ, निकाल लेते हैं x के फॉर्म में और उसको क्या करेंगे सेकंड इक्वेशन में पुट करेंगे। जैसे कि देखो from equation first, from equation first, तो इक्वेशन फर्स्ट से क्या करेंगे हम, जैसे y का वैल्यू ट्रांसफर करेंगे तो x का वैल्यू मिल जाएगा, तो x is equal to 14 minus क्या हो जाएगा y, ये हुआ। अब इस x के वैल्यू को क्या करना है हमें सेकंड इक्वेशन में पुट करना है, मतलब सब्स्टिट्यूट करना है। क्यों? क्योंकि हम Substitution Method देख रहे हैं तो सब्स्टिट्यूट करना है। तो क्या करेंगे, put, putting the value of x in equation, कहाँ देख फर्स्ट से हम वैल्यू निकाले हैं तो कहाँ पुट करना है हमें सेकंड इक्वेशन में। अगर सेकंड से वैल्यू निकालते तो कहाँ पुट करते, फर्स्ट में करते हैं। तो देखो एक्स का वैल्यू यहाँ रख देंगे तो क्या मिल जाएगा हमें 14 माइनस वाई, और पहले से माइनस वाई है तो ये minus y is equal to 4। अब देखो क्या आ जाएगा ये 14 और वाई और वाई क्या हो जाएगा, दो माइनस है तो माइनस माइनस ऐड हो जाएगा, लेकिन साइन किसका रहेगा माइनस का, तो minus two y is equal to four. अब हमें y का वैल्यू चाहिए तो y का वैल्यू चाहिए तो हम y को इधर ट्रांसफर कर लेते हैं, तो क्या आ जाएगी 14 minus four is equal to two y. ये अब ये कितना बचेगा 10 is equal to two y. अब y का वैल्यू यहाँ ट्रांसफ़र कर दो तो y का वैल्यू इधर, सॉरी 2 को इधर ट्रांसफ़र करेंगे तो क्या हो जाएगा ten by two is equal to y. तो क्या हो जाएगा ये 5। तो y का वैल्यू क्या मिले हमें, y का वैल्यू मिल गया 5। अब इस y का वैल्यू कहाँ रखना है, देखो इसको इक्वेशन थर्ड ले लेना, किनको इनको, ये इक्वेशन थर्ड। अब y का वैल्यू कहाँ रख देंगे इक्वेशन थर्ड में, put the value of y in equation third. तो put, putting the value of equation, put the value of y, ठीक है, इन इक्वेशन कहाँ, सेकंड में, इन इक्वेशन थर्ड में। ओके, तो थर्ड में पुट करना है, तो थर्ड क्या है, x is equal to ये फोर्टीन माइनस वाई, तो x is equal to fourteen minus y, y का वैल्यू कितना मिला हमें फाइव, तो क्या हो जाएगा नाइन, मीन्स एक्स का वैल्यू क्या मिला नाइन, तो वाई एक्स का वैल्यू नाइन और वाई का वैल्यू क्या मिला फाइव, ये हमारा क्या हो गया सोल्यूशन। अब देखो हम चाहे तो इस, इसी क्वेश्चन को देखो हम से, सेकंड इक्वेशन का यूज करके भी सॉल्व कर सकते हैं। ओके, डिफरेंट डिफरेंट तरीके से कर सकते हो आपको, लेकिन आंसर क्या आएगा वही आएगा। ठीक है, तो देखते हैं, देखो फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, तो फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट से क्या है देखो फ्रॉम, अब इक्वेशन क्या करेंगे सेकंड से, तो सेकंड आंसर सेम आएगा, आप पहला सेकंड जिसका भी करो, इसीलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ करके। तो देखो अब सेकंड इक्वेशन से, सेकंड से करेंगे तो x minus y is equal to कितना है फोर है, तो यहाँ से हम x का वैल्यू निकालेंगे तो y इधर ट्रांसफर हो जाएगा तो फोर प्लस वाई हो जाएगा। अब देखो अब हम यूज किसका करें सेकंड इक्वेशन का, तो सेकंड इक्वेशन का यूज करके x का वैल्यू y के फॉर्म में निकाले हैं। अब इसको क्या करेंगे इक्वेशन फर्स्ट में पुट करेंगे, इक्वेशन फर्स्ट में पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा x का टर्म गायब हो जाएगा, केवल केवल y का मिल जाएगा, जिससे y का हमें वैल्यू मिल जाएगा। तो putting the value of equation first, ये सॉल्व हो गया है। मैं फिर दूसरा मेथड बता रहा हूँ, मतलब दूसरा मेथड करने का मतलब दूसरा तरीका से करना बता रहा हूँ। ओके, तो ये हो जाएगा, आ, कहाँ पुट करेंगे इक्वेशन फर्स्ट में, सेकंड से निकाले हैं एक्स का वैल्यू, तो इक्वेशन फर्स्ट में पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये किसका वैल्यू एक्स का वैल्यू है, एक्स का वैल्यू रखेंगे तो four plus y plus y is equal to कितना हो जाएगा फोर्टीन। अब ये फोर प्लस वाई और वाई कितना हो जाएगा two y is equal to fourteen. अब फोर का वैल्यू इधर ट्रांसफर करेंगे तो two y is equal to fourteen minus four is equal to क्या टेन, तो वाई का वैल्यू क्या हो जाएगा ten by two is equal to five. तो y का वैल्यू हमें क्या मिल गया फाइव। अब इस y का वैल्यू आप कहाँ पुट कर दो, फिर से इनको हम क्या ले लेते हैं इक्वेशन थर्ड। अब y का वैल्यू यहाँ पुट कर देंगे इक्वेशन थर्ड में तो क्या मिल जाएगा x is equal to four plus five means nine, तो x का वैल्यू क्या मिल जाएगा हमें नाइन। तो इसमें भी मिला है x का वैल्यू, अ, ये फाइव और नाइन, तो इसमें भी मिला है, है ना, फाइव और नाइन। ओके, तो इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो, डिफरेंट डिफरेंट तरीके से आप किसी भी इक्वेशन का, अ, यूज करके सॉल्व कर सकते हो, आपका आंसर सेम आएगा। ओके, चलो अब आगे बढ़ते हैं और दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। अब हम देखते हैं सेकंड क्वेश्चन को। इसी का सेकंड क्वेश्चन क्या, सेकंड क्वेश्चन गिवन है, ठीक है, सेकंड क्वेश्चन हमें, अ, गिवन है। देखो क्या गिवन है कि s minus t is equal to three And S upon three plus T upon two is equal to six. अब ये अपान में देख के इसको घबराना नहीं है, आसान है। ओके, तो देखो अब यहाँ से हम s माइनस टी, यहाँ से हम इसको इक्वेशन फर्स्ट ले लेते हैं, इसको इक्वेशन सेकंड। अब हम फर्स्ट इक्वेशन का यूज करके वैल्यू निकाल लेते हैं। देखो या फिर पहले हम सेकंड को क्या कर सकते हैं, सिंप्लीफाई कर सकते हैं, तो दो जो भी हो जैसा भी करे। तो चलो पहले हम क्या करते हैं, इक्वेशन फर्स्ट से वैल्यू निकाल लेते हैं। तो इक्वेशन फर्स्ट से वैल्यू निकालेंगे फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट। तो फर्स्ट से एस का वैल्यू निकाल लेते हैं। तो एस का वैल्यू निकालेंगे तो टी को इधर ट्रांसफर करना पड़ेगा, तो थ्री प्लस क्या हो जाएगा, टी। ओके, अब क्या करेंगे, इस एस का वैल्यू इक्वेशन टू में पुट कर देंगे। Putting the value of S in equation second, तो पुट कर देते हैं। तो सेकंड में पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, three plus T upon three और plus T upon two is equal to six, ये हो जाएगा। अब देखो क्या कर सकते हैं इसमें, चाहो तो आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं या एलसीएम मेथड से। तो यहाँ तो दोनों अलग अलग है, तो क्या कर लेते हैं, एल क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो देखो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, टू का मल्टीप्लाई इससे मीन्स टू और थ्री प्लस टी, और ये थ्री का मल्टीप्लाई टी से तो थ्री टी हो जाएगा, और अपान नीचे का नीचे से multiply three into two is equal to six, ये हो जाएगा। अब देखो पूरा पूरा टी का टर्म में हो गया, अब मीन्स हमको टी का वैल्यू मिल जाएगा। तो देखो अब क्या हो जाएगा, ये थ्री टू ज़ा six plus T plus sorry two T होगा, टू का दोनों के साथ मल्टीप्लाई थ्री टू ज़ा सिक्स और ये हो जाएगा two T plus three T, और अपान कितना हो जाएगा six is equal to six. अब ये सिक्स इधर चला जाएगा क्योंकि इक्वल में है तो फिर से क्रॉस मल्टीप्लाई, तो इधर वन है तो ये तो सेम रहेगा, तो सिक्स प्लस थ्री और टू फाइव टी हो जाएगा, और सिक्स सिक्स कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स हो जाएगा। ओके, अब यहाँ से five T is equal to क्या मिल जाएगा हमें, thirty six minus six means कितना थर्टी हो जाएगा। Thirty six minus six is equal to thirty. अब टी का वैल्यू क्या मिल जाएगा हमें थर्टी अपान फाइव, तो फाइव में से डिवाइड हो जाएगा तो फाइव सिक्स जा, तो टी का वैल्यू कितना मिल गया सिक्स, राइट। ये हो गया टी का वैल्यू। अब इस टी का वैल्यू को क्या कर देंगे हम, कौन से इक्वेशन में पुट कर देंगे, put the value of T in equation second. देखो अब यहाँ फिर से पुट करना, इसको जो एक वैल्यू जो आप यहाँ ट्रांसफर करते हैं उसको इक्वेशन हमेशा थर्ड ले लेना, यहीं पुट करना। तो एस के वैल्यू, टी का वैल्यू कहाँ पुट कर देंगे, इक्वेशन थर्ड में, ठीक है। तो ये इक्वेशन थर्ड क्या है, S is equal to three plus T. तो put the value of t in equation third, ठीक है, put the value of t in equation third. तो थर्ड में क्या है, s is equal to three plus T, और टी का वैल्यू कितना है सिक्स, तो कितना मिला हमें नाइन, तो एस का वैल्यू हमें क्या मिल गया नाइन, और टी का वैल्यू कितना है थ्री। अब चाहो तो इक्वेशन को सेटिस्फाई करा सकते हो। देखो इक्वेशन को सेटिस्फाई कैसे करा सकते हो, एस और टी का वैल्यू कितना मिला हमें, टी का वैल्यू कितना मिला सिक्स, और एस का वैल्यू नाइन, टी का वैल्यू क्या है सिक्स, एस का वैल्यू क्या है नाइन। तो देखो अगर हम यहाँ रखेंगे एस नाइन रखेंगे तो nine minus three is equal to six, sorry nine minus three is equal to six हो जाएगा, ठीक। एस का वैल्यू नाइन एस और टी का वैल्यू कितना है, सॉरी सिक्स है, तो नाइन में सिक्स जाएगा तो कितना हुआ थ्री। तो देखो nine minus six is equal to three, यहाँ रखेंगे एस का वैल्यू कितना नाइन, तो नाइन अपान थ्री हो जाएगा, और प्लस टी का वैल्यू कितना है सिक्स, तो सिक्स अपान टू, तो थ्री से थ्री टाइम कट जाएगा और थ्री टू से थ्री टाइम कट जाएगा, और थ्री और थ्री मिल के कितना हो गया सिक्स, तो ये दोनों वेरी हो फाइव हो गया। तो अगर आपको डाउट है अपने आंसर में तो जो इक्वेशन दिया है उसमें पुट करके चेक कर सकते हो। ओके, तो इस तरीके से हमें सॉल्व करना है, राइट। चलो अब आगे बढ़ते हैं। अब इसमें से जो बचा हुआ क्वेश्चन है उसे आप कंप्लीट कर लीजिएगा। रूट वाला है, डिवाइड में है, ऐसा करके डरना नहीं है, ये सब आसान है। अब मैं आगे बढ़ता हूँ इसका क्वेश्चन नंबर सेकंड। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या बोल रहा है, solve two x plus three y is equal to eleven and two x minus four y is equal to minus twenty four and hence find the value of m for which y is equal to m x plus three. देखिए सॉल्यूशन करते हैं इनका। तो गिवन है, गिवन है हमें दो टू इक्वेशन गिवन है, एक है two x plus three y is equal to eleven है और एक इक्वेशन है two x minus four y is equal to minus twenty four है। हमें वो और क्या दिया है, एक कंडीशन और है हमारे पास, क्या है वो कंडीशन कि y, y is equal to m x plus three. तो हमें इसमें से m का वैल्यू फाइंड करता है, करना है, तो m का वैल्यू हमें निकालना है, ये हमारा मेन है। तो पहले m का वैल्यू निकालने से पहले हमें x और y का वैल्यू निकालना पड़ेगा। तो x और y का वैल्यू निकालना है तो हम जो अपना अभी पीछे Substitution Method लगा करके x और वैल्यू y का पहले वैल्यू निकाल लेते हैं। ओके, तो x और y का वैल्यू निकल जाएगा तो m का वैल्यू मिल जाएगा, क्योंकि देखो एक y का वैल्यू पुट कर देंगे, x का पुट कर देंगे तो m बच जाएगा, तो m का वैल्यू हमें मिल जाएगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं इसमें से करते हैं फ्रॉम इक्वेशन सेकंड। तो from equation second, equation second में क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि इसमें इधर ट्रांसफर करेंगे प्लस में आ जाएगा, ठीक है। तो जो भी हो आप जो भी इक्वेशन को यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखो क्या करते हैं, यहाँ से टू एक्स Two x is equal to four इधर ट्रांसफ़र हो जाएगा तो four y minus twenty four. Okay, तो एक्स का वैल्यू क्या मिल जाएगा हमें, अब देखो फोर में हम टू कॉमन ले सकते हैं तो टू कॉमन निकल जाएगा तो टू वाई बच जाएगा, यहाँ से टू कॉमन निकलेगा तो टू ट्वेल्व, ट्वेल्व बचेगा क्योंकि टू और ट्वेल्व का मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी फोर, मतलब टू कॉमन मिल जाएगा। और यहाँ देखो टू था तो ये डिवाइड में लग जाएगा टू, तो इस टू से ये टू कैंसिल हो जाएगा। तो एक्स का वैल्यू क्या मिला हमें, two y minus twelve. Clear, तो एक्स का वैल्यू मिल गया हमें टू वाई माइनस ट्वेल्व। अब क्या करेंगे, putting, putting the value of x, ठीक है, इन इक्वेशन, इन इक्वेशन कौन से इक्वेशन में पुट करेंगे, अब फर्स्ट में रखेंगे, ठीक है, तो एक्स का वैल्यू फर्स्ट में रख देंगे, इसको इक्वेशन आप थर्ड ले लेना। ओके, अब कहाँ पुट करेंगे, फर्स्ट में, तो फर्स्ट में पुट करेंगे तो देखो क्या हो जाएगा, मैं यहाँ से ऐसे बना दे रहा हूँ क्योंकि जगह कम पड़ जा रहा है। ओके, तो यहाँ से सॉल्व करते हैं देखो, तो क्या करेंगे, एक्स के वैल्यू कौन से इक्वेशन में, फर्स्ट में, तो फर्स्ट हमारा ये है तो टू टू हो जाएगा, एक्स का वैल्यू क्या है हमारे पास, टू वाई माइनस ट्वेल्व मिला और ये है इलेवन। ओके, इनका मल्टीप्लाई करेंगे टू टू ज़ा फोर वाई और टू का मल्टीप्लाई ट्वेल्व से करेंगे तो ट्वेंटी फोर और इज इक्वल टू इलेवन, तो four y is equal twenty four इधर ट्रांसफर करेंगे तो इलेवन प्लस ट्वेंटी फोर, तो four y is equal to अब कितना हो जाएगा ये फोर और वन फाइव और ये हो जाएगा थ्री, तो वाई का वैल्यू क्या मिल जाएगा थर्टी फाइव अपान फोर। एक्स का वैल्यू इक्वेशन, अ, फर्स्ट में पुट करेंगे, ठीक है, तो फर्स्ट हमारे पास है two x plus three y is equal to eleven, तो देखो टू, अ, क्या है equation, uh, two x, two x plus three y is equal to eleven है, ये है हमारे पास। और हम, अ, एक्स का वैल्यू हम क्या निकाल के रखे हैं, एक्स का वैल्यू हमारे पास है, अ, two y minus twelve, two y minus twelve है, है ना, टू वाई माइनस ट्वेल्व है, तो यहाँ पुट कर देते हैं, तो टू एक्स का वैल्यू रखेंगे टू वाई माइनस ट्वेल्व और plus three y is equal to eleven हो जाएगा। अब इनका मल्टीप्लाई करेंगे टू टू जा कितना हो जाएगा फोर वाई और टू माइन टू ट्वेल्व जा ट्वेंटी फोर और plus three y is equal to eleven. अब यहाँ से क्या मिल जाएगा, यहाँ से, अ, फोर और ये थ्री कितना हो जाएगा सेवन वाई हो जाएगा, और ट्वेंटी फोर इधर जाके eleven plus twenty four means कितना हो जाएगा थर्टी फाइव, तो वाई का वैल्यू हो जाएगा, अ, मिल जाएगा हमको thirty five upon seven means five, तो वाई का वैल्यू हमें मिला क्या फाइव। अब इस वाई के वैल्यू को हम कहाँ रखेंगे इक्वेशन थर्ड, तो इक्वेशन थर्ड हमें क्या मिला था, इक्वेशन थर्ड, थर्ड में क्या है, x is equal to two y minus twelve है, तो x का वैल्यू हमें मिल जाएगा यहाँ से two into five minus twelve, तो x is equal to ten minus twelve और x का वैल्यू हमें मिल जाएगा यहाँ से माइनस टू। तो x का वैल्यू हमें क्या मिला माइनस टू और y का वैल्यू क्या मिल गया फाइव। अब हमें गिवन है equation y is equal to m x plus three, जिसमें से हमें m का वैल्यू क्या करना है, फाइंड करना है, राइट। तो देखो y इज इक्वल टू कितना है, फाइव है, m, m का वैल्यू फाइंड करना है, x का वैल्यू कितना है minus two plus three, m का वैल्यू फाइंड करना है तो इसलिए हम थ्री को इधर ट्रांसफर करेंगे तो कितना हो जाएगा five minus three is equal to minus two m हो जाएगा। तो फाइव में थ्री जाएगा तो कितना हो जाएगा टू बच जाएगा, तो two is equal to minus two m. तो यहाँ से एम का वैल्यू हमें क्या मिल जाएगा, अब माइनस टू के इधर ट्रांसफर करेंगे तो क्या लग जाएगा two divide by minus two is equal to m. तो ये टू से टू क्या हो जाएगा कैंसल आउट, तो एम का वैल्यू क्या मिल जाएगा, मिल जाएगा हमें माइनस वन। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो इस टाइप से आपको सॉल्व करना है, Substitution Method लगा लगा करके हमें हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करना है। आगे हम और, अ, एलिमिनेशन मेथड पढ़ेंगे, उसके बाद आप, अ, अगर मेंशन नहीं करता कि Substitution Method से बनाओ या फिर बोल दिया हमें कि एलिमिनेशन से बनाओ या क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से, अगर इसमें से कुछ मेंशन नहीं करता है तो आपको जो, अ, मेथड आसान लगेगा उसके अकॉर्डिंग आप सॉल्व कर सकते हो। ओके, तो अभी हम Substitution Method का ही यूज कर रहे हैं, क्योंकि एक मेथड यूज करेंगे तो एक मेथड में हम, अ, अ, स्पेशलिस्ट बन जाएँगे, है ना। तो इसलिए पहले एक मेथड का यूज करते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, अ, थर्ड में आते हैं। तो थर्ड में पहला क्वेश्चन है। तो थर्ड में पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि, अ, from the pair of linear equation for the following problem and find their solution by substitution method. इसमें पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि the difference between two number is twenty six and one number is three times the other, find them. ये बोल रहे हैं, मतलब हमें क्या है, इसे वर्ड प्रॉब्लम क्वेश्चन है। ये वर्ड प्रॉब्लम है तो वर्ड प्रॉब्लम को पहले हमें इक्वेशन में कन्वर्ट करना है, उसके बाद फिर एक्स और वाई का जो फॉर्म अगर हम मानेंगे, एक्स मान लिए वाई मान लिए जो भी मान ले, उसके अकॉर्डिंग हमें सॉल्व करना होगा। तो ये वर्ड प्रॉब्लम को पहले हमें इक्वेशन में कन्वर्ट करना है, फिर इक्वेशन को सॉल्व करेंगे। तो पहला क्वेश्चन में बोल रहा है कि देखो, अब मैं साथ साथ करता जा रहा हूँ सोल्यूशन। तो सोल्यूशन फर्स्ट, तो फर्स्ट क्या बोल, the difference between two number is, तो पहले हम ले लेते हैं let first number, first sorry number, first number, let first number is equal to x and second number, and second number y, ठीक। फर्स्ट नंबर x है, सेकंड नंबर y है। अब क्या करते हैं, question, according to question, according to question, ठीक है, एक नंबर x है, एक नंबर y है। क्वेश्चन में बोल रहा है कि the difference between two number is, तो दोनों नंबर का डिफरेंस कितना 26 है, तो दोनों नंबर का डिफरेंस, तो x minus y is equal to 26, तो इसको हम क्या ले लेते हैं, इक्वेशन फर्स्ट ले लेते हैं, राइट। ये बन गया इक्वेशन फर्स्ट। उसके बाद आगे बोला है कि one number is 3 time the other, ठीक है, एक नंबर जो है दूसरे नंबर का कितना है, 3 टाइम्स है, मतलब 3 गुना है। तो क्या करेंगे, देखो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ये तो फर्स्ट कंडीशन हो गया, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ये फर्स्ट कंडीशन। अब सेकंड कंडीशन बोला है, ठीक है, सेकंड कंडीशन, तो फर्स्ट नंबर, फर्स्ट नंबर, अ, क्या बोला है, one number is other than 3 times, है ना, तो दूसरे नंबर का 3 गुना है। तो इसका मतलब क्या है कि जैसे कि x ले लिए तो x और ये y, तो x जो नंबर है, एक नंबर जो है दूसरे नंबर का कितना टाइम्स है, 3 टाइम्स है, ये हो गया। तो ये इक्वेशन क्या हो गया, सेकंड। अब यहाँ से तो आपको दिख रहा है इस x का वैल्यू हम क्या कर देते हैं, इक्वेशन फर्स्ट, फर्स्ट में पुट कर देंगे। तो पुट करेंगे तो क्या मिल जाएगा हमें, y का वैल्यू मिल जाएगा। तो पुटिंग, तो यहाँ हमें कुछ मेहनत एक्स्ट्रा नहीं करना पड़ा, putting the value, value of, uh, x in equation first, तो फर्स्ट हमें पुट कर देते हैं। तो फर्स्ट हमें पुट करेंगे तो क्या मिल जाएगा हमें, अब देखो फर्स्ट में पुट करेंगे तो, आ, एक्स का वैल्यू पुट करना है तो ये हो जाएगा three y minus y is equal to twenty six. तो थ्री वाई में वाई जाएगा तो कितना बच जाएगा, वन वाई गया तो वन गया, थ्री में वन तो टू, और वाई को सब्ट्रैक्ट किया इसलिए वाई हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स। तो वाई का वैल्यू मिल जाएगा twenty, twenty six upon two is equal to thirteen हो जाएगा। क्लियर। तो y का वैल्यू हमें क्या मिल गया, 13 मिल गया। अब देखो इस y का वैल्यू कहाँ पुट कर दो, इक्वेशन सेकंड में, put the value of y in equation second. तो put the value of y in equation second, तो इक्वेशन सेकंड में पुट कर देते हैं। तो y का वैल्यू यहाँ रखेंगे तो x is equal to three into thirteen, तो क्या हो जाएगा x is equal thirteen three ज़ा थर्टी नाइन, तो क्या मिल गया 39। तो आप लिख सकते हो इधर, हम्म, hence, hence one number, one number is 13 and other number is 39, क्योंकि देखो एक नंबर दूसरे नंबर का थर्टीन, अ, थर्टीन है, आप चेक कर सकते हो। इसमें रखेंगे तो देखो तो x is equal to क्या रखेंगे 39, तो और y is equal to क्या रखेंगे 13, तो क्या हो जाएगा 39 is equal to 3 into 13 मतलब 39। और इन दोनों में सब्ट्रैक्ट करके देख सकते हैं, 39 माइनस 13 करेंगे, 39 माइनस 13 करेंगे तो कितना मिल जाएगा 6 और ये 2 26। तो ये क्या हो जाता है वेरीफाई हो जाता है हमारा इक्वेशन। ओके, तो इस टाइप से क्या करना है सॉल्व करना है। पहला ये हो गया। अब हम आगे देखते हैं second question. The larger of two supplementary angle exceed the smaller by 18 degree, find them. क्या बोल रहा है कि दो एंगल क्या है सप्लीमेंट्री है। अब आप जानते हो दो एंगल सप्लीमेंट्री कब होता है, जब उनका सम क्या होता है 180 डिग्री होता है। तो एंगल का जो दो एंगल हमको ऐसे लेना है जिनका सप्लीमेंट्री कितना हो, वन, अ, सप्लीमेंट्री हो, जो दोनों एंगल क्या हो सप्लीमेंट्री। तो सप्लीमेंट्री आप जानते हो क्या होता है कि जिनका सम 180 होता है वो क्या कहलाता है सप्लीमेंट्री एंगल, सप्लीमेंट्री कहलाता है। ओके, और बोल रहा है कि जो एक एंगल है, ठीक है, इस मा-, जो, अ, लार्जर एंगल है स्मॉलर एंगल से कितना ज़्यादा है 18 डिग्री ज़्यादा है, है ना। तो लार्जर एंगल स्मॉलर से 18 डिग्री ज़्यादा है। तो सोल्यूशन देखो, सोल्यूशन क्या बोल बनेगा यहाँ से, ठीक है। तो सोल्यूशन मिलेगा हमें, आ, हम फिर से क्या ले लेते हैं, let, let the larger angle, तो लार्जर एंगल एक्स डिग्री और smaller angle and smaller, smaller angle, तो स्मॉलर एंगल कितना हो जाएगा वाई हो जाएगा। अब कंडीशन क्या है, सप्लीमेंट्री कब होता है, ठीक है, both angle are supplementary, both angle are supplementary, तो both angle are supplementary, therefore x plus y is equal to 180, ठीक है। तो ये इस-, इसको इक्वेशन फर्स्ट ले लेते हैं। अब क्या बोल रहा है, एक सप्लीमेंट्री है तो ये हो गया x plus y is equal 180, और को एक कंडीशन इसमें क्या है कि जो स्मॉलर एंगल है, सॉरी लार्जर एंगल क्या है, स्मॉलर एंगल से 18 ज़्यादा है, तो, अ, लार्जर नंबर एक्स है, लार्जर एंगल क्या है according to question, according to question,
ठंडा है भैया।
according to question क्या हो जाएगा कि जो लार्जर है, लार्जर मतलब एक्स, लार्जर स्मॉलर से कितना ज़्यादा है वाई प्लस 18, ये ज़्यादा है, तो ये हो गया इक्वेशन सेकंड। ओके, अब क्या करेंगे, एक्स का वैल्यू इक्वेशन फर्स्ट में पुट कर देंगे, तो हम ओके, तो पुटिंग, क्योंकि देखो यहाँ से तो हमको ऑटोमेटिक मिल गया तो यहाँ रख देंगे, तो putting the Value of x in equation second. तो इक्वेशन किसमें रखेंगे, सेकंड में रख देंगे। इक्वेशन सेकंड में रखेंगे तो क्या, सॉरी इक्वेशन फर्स्ट में रखेंगे, एक्स का वैल्यू फर्स्ट में रखेंगे तो फर्स्ट में रखेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए y plus eighteen, y plus eighteen, तो y plus eighteen is equal to y plus eighteen और plus y is equal to क्या, वन एट्टी, ये हो जाएगा। अब यहाँ से देखो, अब यहाँ से क्या हो जाएगा, ये two y plus eighteen is equal to one eighty, right. अब हम क्या करेंगे, इस टू, टू वाई एट्टीन को इधर ट्रांसफर करेंगे तो वन एट्टी डिग्री मतलब माइनस एट्टीन, तो क्या हो जाएगा, लास्ट टाइम डिग्री लिख लेना, बार बार लिखने का आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो two y is equal to one eighty minus eighteen, तो कितना हो जाएगा, ये मिल जाएगा हमें वन सिक्सटी टू मिल जाएगा। सब्ट्रैक्ट करेंगे वन एट्टी में एट्टीन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वन सिक्सटी टू मिल जाएगा। तो y is equal to यहाँ मिल जाएगा one sixty two divided by two, तो क्या मिला हमें यहाँ से टू एट जा और टू वन जा, तो y के वैल्यू हमें क्या मिल गया एट्टी वन। अब क्या करेंगे, इस y का वैल्यू कहाँ पुट कर देंगे, put the value of y in equation second में पुट कर दो। तो putting the value of y in equation कहाँ, सेकंड में, तो सेकंड में पुट कर देंगे तो x is equal to क्या मिल जाएगा, एट्टी वन प्लस एट्टीन, तो eighty one plus eighteen is equal to कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा x is equal to ninety nine, ये मिल जाएगा। तो x is equal to क्या मिला, नाइन्टी नाइन। तो आप लिख सकते हो hence one angle is eighteen degree. अब लास्ट में आप डिग्री लगा लेना ऐसा, तो hence one angle is 81 degree and other one is 99, क्योंकि देखो आप दोनों को ऐड करोगे तो क्या हो जाएगा, अ, 180 हो जाएगा, सप्लीमेंट्री हो जाएगा, और दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे, अ, देखो और एक जो ज़्यादा है इससे कितना ज़्यादा है, 18 ज़्यादा है। ओके, तो लार्जर एंगल स्मॉलर एंगल से 18 ज़्यादा है, तो आप इसको वेरीफाई भी कर सकते हो। ओके, तो ये सॉल्यूशन नंबर कितना था, सेकंड था, मतलब क्वेश्चन थर्ड का सेकंड। ओके, अब देखते हैं आगे नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन। वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा इसलिए अब हम, आ, नेक्स्ट डे क्या करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में, आ, थर्ड, फोर्थ, आ, फाइव और सिक्स, चार क्वेश्चन है, तो हम इसको नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट कर लेंगे। Okay okay, thank you for watching this video. आज के लिए इतना ही।